Ayodhya में निर्माणाधीन राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का समारोह बाईस जनवरी को होने वाला है। इस समारोह के लिए Ayodhya में प्रशासन और सरकार पूरी तरह लगी हुई है। दूसरी ओर राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के लिए तीन मूर्तियों में से एक का चयन होने वाला था, अब उसका चयन कर लिया गया है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने अपने सोशल मीडिया के एक्स प्लेटफॉर्म पर सोमवार रात को एक तस्वीर साझा की। तस्वीर साझा करते हुए उन्होंने कहा, Ayodhya में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा के लिए मूर्ति के चयन को अंतिम रूप दे दिया गया है। हमारे देश के प्रसिद्ध मूर्तिकार योगी राज अरुण द्वारा बनाई गई भगवान राम की मूर्ति Ayodhya में स्थापित की जाएगी। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि ये तस्वीर उन्होंने गलती से शेयर कर दी है, जिसके बाद वायरल हो रही है। इसके लिए योगी राज अरुण के एक सोशल मीडिया पोस्ट का हवाला दिया जा रहा है, जिसमें बिल्कुल ऐसी ही तस्वीर दिखाई दे रही है। दूसरी ओर राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह से एक हफ्ता पहले ही आयोजकों ने एक जनवरी से पूजित अक्षत, चावल, हल्दी और घी का मिश्रण का वितरण शुरू कर दिया, जो पंद्रह जनवरी तक जारी रहेगा। महासचिव चंपत राय ने कहा कि मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी को दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर की जाएगी। उन्होंने देश भर के लोगों से इस अवसर को उत्सव के रूप में मनाने का अनुरोध किया। अक्षत युक्त कागज की पुड़िया, राम मंदिर का चित्र और मंदिर के ढांचे का ब्यौरा देने वाले पर्चे लोगों में बांटे गए। मंदिर न्यास के शीर्ष अधिकारी ने सोमवार को कहा, इसके माध्यम से लगभग पाँच लाख मंदिरों के करीब रहने वाले समुदाय को राम मंदिर की तस्वीरें और अन्य विवरण मिलेंगे। उन्होंने कहा कि जब पूरा अनुमान सामने आएगा तो हम देश के लगभग पाँच करोड़ लोगों तक पहुंच चुके होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ दिन पहले लोगों से अपील की थी कि वे बाईस जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दिन को दीपावली के रूप में मनाने के लिए अपने घरों में विशेष दिए जलाएं। मूर्ति निर्माण के तय हुए थे ये मानक। आपको बता दें, मूर्ति की कुल ऊंचाई बावन इंच है। श्री राम की भुजाएं घुटनों तक लंबी हो, मस्तक सिंदूर, आंखें बड़ी और ललाट भव्य हो। कमल दल पर खड़ी मुद्रा में मूर्ति हाथ में तीर व धनुष ली हो। मूर्ति में पांच साल के बच्चे की बाल सुलभ कोमलता झलके। सोशल मीडिया पर योगी राज की काफी फैन फॉलोइंग है। योगी राज एक जाना माना नाम है। प्रसिद्ध मूर्तिकार योगी राज शिल्पी के बेटे सैंतीस वर्षीय अरुण योगी राज मैसूर महल के शिल्पकारों के परिवार से आते हैं। अरुण के पिता गायत्री और भुवनेश्वरी मंदिर के लिए भी कार्य कर चुके हैं। एम बी ए की पढ़ाई कर चुके हैं। योगी राज पांचवी पीढ़ी के मूर्तिकार हैं। एम बी ए की डिग्री लेने के बाद उन्होंने एक प्राइवेट कंपनी में भी काम किया, लेकिन दो हज़ार आठ में मूर्तिकार बनने के लिए उन्होंने नौकरी छोड़ दी। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।